आप सभी को Brij Mohan Yoga चैनल में एक बार स्वागत है और आप लोग इस वीडियो देखने के साथ ही साथ Brij Mohan Yoga चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक, कमेंट्स और शेयर करिएगा। आज मैं आपको यह जो मकोय है, मकोय पौधे के बारे में जानकारी दे रहा हूँ, क्योंकि मकोय पौधा बड़ी ही लाभकारी है, गुणकारी है, ये गुणकारी पौधे हैं और इस पौधे का इस्तेमाल कैसे करना है, इसे हम कैसे लाभ ले सकते हैं। यदि आपको हेपेटाइटिस, जॉन्डिस, फैटी लीवर या लीवर संबंधी कोई समस्या हो गई हो, पाचन शक्ति में कमजोरी आ गई हो, भूख नहीं लग रही हो, पेट नहीं साफ हो रहा हो, तो इस मकोय को, यानी इस बड़े ही कोमल पौधा है, इसके मैं जड़ से दिखाना चाह रहा हूँ ऊपर की ओर। अभी इसमें पुष्प लगे हैं और छोटे-छोटे देखिए इसमें फली भी लगी हुई है। देखिए आप नज़दीक से मैं दिखा रहा हूँ। अभी ये हरा हरा है, पक जाने पर ये काला काला हो जाता है। हाँ, इसे हम देहाती भाषा में भटकुइयाँ भी कहते हैं, क्योंकि ये देहाती अंगूर के नाम से भी जाना जाता है। और ये गरीब लोगों के लिए जिनके पास समृद्धि नहीं है, अंगूर नहीं खा पाते हैं महंगाई के कारण, किशमिश नहीं खा पाते हैं, तो ये आप इसकी फली को देखिए। और हाँ, ये बड़ा ही छोटे-छोटे इसमें दाने लगे हुए हैं, अभी पकेंगे तो ये हरे हो, काले हो जाएंगे। तो इस मकोई को, इसके जड़ को करना क्या होता है कि जो इसमें अंदर जड़ है उसको निकाल करके, और यदि इसका पंचांग यानी पूरे अंगों को भी इसको धो करके और पीस करके पंद्रह से बीस एम एल प्रतिदिन इसका सेवन सुबह शाम करते हैं तो हेपेटाइटिस, जॉन्डिस और पीलिया रोग के लिए तो ये रामबाण औषधि है। और ये बड़ी ही प्रमाणिक औषधि है, सदियों से हमारे पूर्वज इसका इस्तेमाल करते आए हैं। इसलिए आप सब लोग एक बार इस मकोई के पौधों को बढ़िया से देखिए, पहचानिए और इसका इस्तेमाल करिए और इसके लाभ को दूसरों तक पहुंचाने में मदद करें। तो उसके लिए आपको Brij Mohan Yoga चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, लाइक करना होगा, कमेंट्स और शेयर करना होगा। तो ये बहुत अच्छी जानकारी हमने देने का प्रयास किया, क्योंकि आज मैं ऐसा मैंने संकल्प ही लिया था कि कुछ ऐसी जड़ी बूटियों को, क्योंकि मैं बार-बार लोगों से बोलते रहता हूँ कि आप मकोई का इस्तेमाल करिए, आप इसके जड़ को, तने को, इसके पत्ते को, पंचांग को आप इसका सेमल, सेवन करेंगे तो लीवर संबंधी सभी समस्याओं का निराकरण हो जाएगा। तो आइए, आपको ये जानकारी कैसे लगी आप कमेंट्स कर ज़रूर करिएगा और एक बार पुनः चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और लीवर संबंधी सभी समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए आप मकोई का इस्तेमाल करेंगे। तो एक बार आप, मैंने चारों तरफ से बढ़िया से पौधे को दिखाने का प्रयत्न किया है, तो आप इस पौधे को पहचान गए होंगे, क्योंकि ये हर जगह उपलब्ध होता है। ओम, धन्यवाद।